अब आप सब्सक्राइब आपके अपने चैनल रोईट फार्मा तो फ्रेंड आज हम बात करने वाले हैं नॉर्मल से टोपिक के बारे में आज हम बात करेंगे कि सरीर के अंदर ब्लड प्रेसर की नॉर्मल वेलिग क्या होती है अब बोड़ी के अंदर आक्सीजन लेवल की नॉर्मल वेलिग क्या होती है तो मैं सारा कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ अग्सीजन की मैं आपको फॉर्मल वेलिग बताऊँगा और जादा हाई वा बताऊँगा तो ये सारा कुछ आपको इस वीडियो में बताने बाला हूँ चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए प्रेश कर वेल आई के ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप वीडियो को देख सकें और देख के आपको नोलेज की रोद कर सको तो फ्रेंट आज हम बात करेंगे ब्लेट प्रेशर ब्लेट प्रेशर क्या होता है का ब्लेट चिन कोसी काओं में बैता है और उनके उसी काओं पर प्रेशर डालता है यशी की body के अंदर blood जिन नलीकाओं में बेता है उन नलीकाओं में वो pressure डालता है तो उस condition में हम उसको खाएंगे blood pressure तो आज हम बात करने वाले हम blood pressure की normal value blood pressure दो परकार का होता है systolicinating और dicistolic systolic वो लेगे तो ऊपर का होता है और dicistolic नीचे का होता है तो हम बात करेंगे, ब्लड प्रेसर की सामन वेल्यू क्या होती है, यदि ब्लड प्रेसर बोड़ी के अंदर 120 बटे 80 आता है, तो उस कंडिशन में हम बोड़ी के अंदर उस ब्लड प्रेसर को नॉर्मल वेल्यू कहेंगे, जिससे किसी भी पर्सन का बीपी चेक कराने जाओग तो तब आपका blood pressure 120 बटे 80 आता है तो आपका blood pressure normal है और ब्लट प्रेशर चेक करें और इसके साथ ही साथ थोड़ा सा बढ़े हुए की बात करेंगे यह से किसी व्यक्ति का blood pressure 130 बटे 50 आता है यह 130 बटे 90 आता है तो इस condition में blood pressure को normal कहेंगे थोड़ा सा control कहेंगे थोड़ा सा ब्लट प्रेशर को थोड़ा सा बढ़ा हुआ कहेंगे यदि कोई भी परसें बीपी चेक कराने यह ब्लट प्रेशर चेक कराने आता है तो उसका blood pressure 140 बटे 90 आता है तो उपर का 140 नीचे का नप्रे आता है तो इस condition में blood pressure को बढ़ा हुआ कहेंगे थोड़ा सा और साथ ही साथ जैसे कोई भी अप्रेशर फरसे चेक कराता है तो उसका blood pressure 150 बटे 95 आता है तो उस condition में blood pressure को बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ कहेंगे तो उस condition में आप अपने परीचर आसपास के डॉक्टर को देखाएं और डॉक्टर के अनुसर प्रेस्क्राइब के अनुसर मेडिसिन ल होता है उसके ठ्वड़ा बड़ा गत्ता होता है और ज़्यादा है कितना होता है तो आए अपको सारी वीडियो के बारे में शमयने आया होगा और blood pressure के बारे में समयने आया होगा तो blood pressure की जानकारी में आपको दिए अब हम बात करेंगे oxygen लेडिए आक्षीजन हमारी बोडी लंग्स में जाके एक्सेंज होती है और बलड के द्वारा अमारी पूरी बोड़ी में जाती है तो उस कंडिशन में हम उसे आक्सीजन लेवल आक्सीजन कहते है यदि अब हम बात करेंगे बोड़ी के अंदर आक्सीजन लेवल की सामान वेल्यू कितनी होती है उससे जादा कि किती है उससे कितनी होती सारी इन्फгляд करेंगे आ किसलो प्रवाल विडियों में अन्त तक बने रहें है अब बात करेंगे किugen कि वोडिक के अंदर की घृत टीकि 6 36 andडर यदि चोर आनबे आता है तो हम युद्त यदि कोई ब्यक्ति आक्सियन लेवल चेक कराने जाता है तो 95 से 100 के बीच में आता है तो इस कंडिशन में आक्सियन लेवल को नॉर्मल कहेंगे और काफी अच्छा आक्सियन लेवल को कहेंगे इसे हम योगा, एक्सियन लेवल को कंट्रोल कर सकते हैं और साथ ही साथ यदि किसी ब्यक्ति का आक्सियन लेवल 80 से 89 के वीच में आता है तो उस कंडिशन में हम आक्सियन लेवल को काफी कम कहेंगे इस कंडिशन में हमें डॉक्टर को दिखाने चाहिए, डॉक्टर के दिखाने के अनुसार वो जो एडवाइस देता है उस कंडिशन के हम काम करने चाहिए, तो आए हो आपको यह सारी इंफर्मेशन समझी में आयोगी जो मैंने शाप शाप और सुथ भासवा में आपको मैंने यह दोनों चीजों के बारे में समझाया है तो भी समझाया है यदि बोडी के अंदर आक्सियन लेवल सामान में आप समझ गए होंगे प्रेज दा वेल आइकेन ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सको और आप वीडियो को देख सको फ्रेंट फट अफट जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दिए जैहिं जैवारत बंद मातरम